हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Maa papa rasoi में। चलिए आज बनाते हैं बैगन की सब्ज़ी। तो सबसे पहले मैं बैगन को धो लेती हूँ। बैगन ये लगभग आधा किलो है, बड़े बड़े साइज़ में है ना, तो आधा किलो बैगन काफ़ी है। मतलब चार से पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ। तो बैगन को ना मैं बड़े बड़े पीस में बड़े बड़े पीस में ही कट कर रही हूँ, क्योंकि ग्रेवी वाली, रस्सा वाली बनाऊँगी ना, अगर बारीक कर दूँगी ना तो ये एकदम गल जाएगी तो मज़ा नहीं आता है। बैगन में थोड़ा सा मतलब कि खड़ा खड़ा रहे ना तो अच्छा लगता है। उसके बाद इधर देखिए गैस ऑन कर ली थी, फिर ना कढ़ाई रख दी थी बड़ी साइज़ वाली, उसमें डाल दी थी सरसों का तेल। सरसों तेल को ना अच्छे से गर्म होने देना है। उसके बाद डाल दी थी बैगन। बैगन को सभी को डाल दी थी, मतलब कि थोड़ा सा छींटा पड़ रहा था तो थोड़ी सी आँख मेरे बंद हो जा रहा था। उसके बाद ये ना कढ़ाई गर्म हो गई थी तो इधर मैं कपड़ा पकड़ ली थी। उसके बाद ना इसको अच्छे से चला दी थी, पर नीचे करके चला देना है ताकि तेल ना सभी तरफ़ बैगन में अच्छे से फैल जाए, ताकि पकने के लिए अच्छे से पक जाए। फ्लेम को लो कर देती है। उसके बाद इधर ना प्याज, लहसुन, टमाटर, मिर्च सभी को निकाल देती है और सभी को मैं अच्छे से छील ले रही थी। टमाटर का जो डंठल था उसको मैं निकाल ली थी। लहसुन अब ज़्यादा नहीं ली थी, पाँच से छः कलियाँ ही ली थी मैं, इसको भी छील ली थी अच्छे से। उसके बाद इसको ना धो लेना है साफ़ पानी में। सभी लहसुन छिल गया था, अच्छे से मैं इसको धो ली थी, प्याज, लहसुन, टमाटर, मिर्च को। उसके बाद इधर से चॉपर जो कटिंग के लिए होता है ना उसी को निकाल लेती, क्योंकि हाथ में बारीक बारीक नहीं काट सकती मैं। बाकी मैं ऐसी डेली यूज खाना बनाती हूँ ना तो ज़्यादा चॉपर का यूज़ नहीं करती हूँ, हाथ में ही कट कर लेती हूँ, कटिंग कर लेती हूँ। लेकिन आज ना थोड़ा सा बारीक प्याज कट करना था, इसीलिए मैं चॉपर निकाल ली थी और लहसुन को थोड़ा सा क्रश कर दी थी चाकू के डंठल से। उसके बाद इसको बारीक बारीक कट कर ली थी। इससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है बारीक बारीक कर दो तो। उसके बाद ना मैं इधर टमाटर को भी बारीक बारीक कट कर देती सभी को। मिर्च को मैं एकदम खड़ा ही डालूँगी क्योंकि बाबू छोटा है ना, तो मिर्च को मैं खड़ा ही डालती हूँ। तब तक ना मेरा बैगन अच्छे से सीख गया था, सेलो फ्राई हो गया था। तो इसमें मैं सभी बैगन को मैं निकाल दे रही थी। तेल बिल्कुल भी नहीं बचा, सभी मतलब तेल को ना बैगन सोख लिया था। तो थोड़ा सा तेल फिर डाल दी थी। और बाबू ने इधर आके बदमाशी कर रहा था, ऐसे ही करते रहता है जब भी मैं काम करती हूँ किचन में तो ऐसे ही करते रहता है। तेल जब गर्म हो गया था जीरा और सरसों डाल दी थी, अच्छे से चटकने दी थी। फिर थोड़ा सा ना हींग डाल दी थी। हींग से ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है, हींग से ना पेट भी ठीक रहता है, इसलिए मैं हींग डालती हूँ सब्जी में। उसके बाद लहसुन और प्याज को डाल दी थी। उसके बाद इसको थोड़ा सा भून लेना है, जब तक इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए तब तक भूनना है। थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो गया था। उसके बाद इसमें ना मैं डाल दी थी टमाटर और हरी मिर्च को। मिर्च को मैं मतलब कि थोड़ा थोड़ा चीरा लगाई हूँ, उसको कट नहीं की हूँ, ज़्यादा चीरा नहीं लगाई क्योंकि ज़्यादा चीरा लगा देती हूँ तो बाबू के लिए तीखा हो जाता है सब्जी, वो नहीं खा पाता है। उसके बाद इसमें ना टमाटर डालने के बाद थोड़ा सा नमक भी डाल दी थी, मतलब कि सब्जी के अनुसार ही डाली थी, सब्जी के स्वाद के अनुसार ही। उसके बाद इसमें डाल दी थी मैं हल्दी आधा चम्मच, धनिया पाउडर एक चम्मच, सब्जी मसाला सब्जी मसाला बस इतना ही, सब्जी मसाला एक चम्मच, इतना ही मसाला डाली थी मैं। उसके बाद इसको ना अच्छे से मिक्स कर देना है, फ्लेम को हाई करके मिक्स कर देना है। उसके बाद फ्लेम को ना लो कर देंगे। अच्छे से मिक्स हो गया था। उसके बाद फ्लेम को लो कर दी थी मैं और ढक्कन इधर से बर्तन जाली से निकाल ली थी।
पास में है ना तो फट से हो जाता है, उसके बाद ढक्कन लगा दी थी। फिर इधर मैं आटा लगा रही हूँ। आज ना मेरे यहाँ शाम को रोटी बस बनेगा, चावल नहीं बन रहा है, क्योंकि दोपहर का चावल रखा है ना, वही खा लेंगे। तो सब्ज़ी, दाल और चावल रखा है दोपहर का तो वही इसी को खा लेंगे, क्योंकि अपना ठंडी के मौसम चली गई है तो बच ही जाता है कभी ना कभी। पानी आजकल गर्मी हो गई है ना तो पानी पी पी के ना चावल बच ही जाता है, खाना बच ही जाता है तो फेंका नहीं जाता ना अन्न को इसीलिए। मेरे यहाँ सुबह का अगर दोपहर का अगर खाना बचा तो रात को खा लिया जाता है, फेंकते नहीं। आपके यहाँ कैसे करते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। उसके बाद आटा भी मेरा लग गया था, इसमें मैं साथ में सूखा आटा भी निकाल दे रही थी, क्योंकि ना बार बार डब्बा खोलना बहुत कंझट सा लगता है खाना बनाना बाबू के साथ थोड़ा सा। उसके बाद मेरा आटा भी लग गया था, तब तक ना मेरा मसाला भी अच्छे से भून गया था। तो इसको थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर ली थी, अच्छे से मसाला एकदम ऐसे सा हो गया था एकदम। उसके बाद मैं डायरेक्ट बैगन को डाल दी थी। बैगन क्या है ना, पहले से पका है तो ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, अभी डायरेक्ट मसाले में डाल, डालना है। उसके बाद थोड़ा सा थाली में ना तेल बचा था तो तेल कम डाली थी ना सब्ज़ी में, इसीलिए मैं इसमें थाली में पानी डाल के ना पूरा तेल जितना भी लगा था थाली में उसको डाल दी थी। उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर दी थी, फ्लेम को हाई थोड़ी से कर दी थी। उसके बाद ढक्कन लगा दी थी और इधर ना दूसरे गैस पे रख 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 दूँगी क्योंकि सब्ज़ी को ना इसमें ना अभी मैं रोटी सेकूँगी क्योंकि साथ में ही दोनों सब्ज़ी और रोटी मेरा बन के तैयार हो जाएगा। तब तक ना इधर मैं सब्ज़ी जब तक उधर बॉयल हो रहा था तब तक मैं इधर गरम गरम रोटियाँ भी सेक ले रही हूँ। और और एक चीज़ बता रही हूँ आपको कि आप लोग कमेंट करते हैं ना, दीदी आप ना गैस पे डायरेक्ट रोटी मत सेका कीजिए, लेकिन मैं गैस पे बहुत कम ही सेकती हूँ क्योंकि वीडियो बनाती हूँ ना तो बाबू बहुत बदमाशी करता है तो दिक्कत होता है तो मैं कभी कभी गैस पे सेक लेती हूँ क्योंकि तवे पे डायरेक्ट सेकना ना बहुत टाइम लगता है। मैं डायरेक्ट ऐसे एक रोटी रख के दूसरे रोटी को मैं इस तरह से सेक लेती हूँ। देखिए कितने अच्छे से फूलती है ना रोटी इस तरह से। आप लोग कमेंट बोलते हैं कि मत सेकिएगा, आप मेरे अच्छे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बताते हैं। सभी रोटी मेरे अच्छे से फूल गई थी, सभी रोटी को मैं सेक के तैयार कर ली थी। जब तक ना मेरा सब्ज़ी भी लो फ्लेम पे पक रहा था, रोटी बन के सब तैयार हो गई थी, तब तक ना सब्ज़ी भी अच्छे से बन गई थी। एकदम कम मसाला, कम तेल में बन के तैयार हुआ था बैगन की सब्ज़ी, बहुत टेस्टी बनी थी। रोटी या पराठा दोनों के साथ बहुत अच्छा लगता है। अगर मेरी वीडियो आप सबको पसंद आती है ना तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे नए होंगे ना तो ज़रूर से ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। इस तरह से आज का मेरा रात का खाना रहा, बहुत टेस्टी बना था बैगन की सब्ज़ी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।